डीपीएम समूह की कार्यकारी निदेशक डॉक्टर प्रेमलता चौधरी ने कहा कि निरक्षरता समाज को कलंकित करती है। समाज में अनेक बुराइयां इसी से जन्म लेती है। इस कलंक को दूर करने के लिए सभी को शिक्षा के प्रति बढ़ावा देकर जागरूकता लानी होगी। साथ ही महिला शिक्षा को प्राथमिकता भी देनी होगी, तभी समाज में व्याप्त बुराइयां दूर हो सकेगी और सभी लोगों में देश, समाज और परिवार के प्रति जागरूकता आएगी। डॉक्टर प्रेमलता चौधरी ने इस दौरान कहा कि अब ग्रामीण अंचल में महिला शिक्षा के प्रति जागरूकता आने लगी है। सरकारी, गैर सरकारी स्कूल और कॉलेजों में छात्राओं की संख्या में हर वर्ष लगातार बढ़ोतरी देखी जा रही है। इस अवसर पर बीएड कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर ममता शर्मा ने कहा कि शिक्षित नारी से समाज और परिवार में प्रेम की भावना जागृत होती है, भाईचारा कायम होता है। सभी को शिक्षा क्षेत्र में लगाव रख बालिकाओं को शिक्षा दिलाने पर जोर देना होगा। वैसे भी ये कहा ही जाता है कि अगर एक नारी शिक्षित होती है तो एक नारी नहीं, एक परिवार शिक्षित होता है। भरतपुर से कैमरा पर्सन मनीष के साथ सतीश सारस्वत की रिपोर्ट।